नश्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव भारदाच को फाउंडे रियल्टी राइनोज और वापिस स्वागत है आपका इस एक जबरदस वीडियो के अंदर जिसके अंदर मैं आपके साथ शेर करने वाला हूं दो टाइप के बायर्स कोन से होते हैं और आप किस टाइप के बाय शेर करता हूं हाई गैस मेरे माम है गौरव भारदाच तो दो टाइप के बायर है पहले बायर वो है जो डिसीजन को डिले करते हैं आज नहीं लूँगा एक महीने बाद लूँगा तीन महीने बाद लूँगा छे महीने बाद लूँगा एक साल बाद लूँगा दो साल बाद लूँगा पांत साल बाद लूँगा दस साल बाद मर जाओंगा जब लूँगा देखा आपने लापरवाई का नतीजा है दूसरे टाइप के बायर है जो क्विक डिसीजन मेकर्स हैं जो डिसीजन क्विकली लेते हैं तो इन दोनों के अंदर फरक क्या रहता है आप भी उस चीज को कोडिनेट कर पाएंगे तो जो पहले लुआ एक महीने बाद लूँगा तीन महीने बाद लूँगा उनके साथ क्या होता है वह बाद में पच्ताते हैं रिग्रेट करते हैं कि यार मेरको डिसीजन ले लेना चाहिए था उस टाइम स्पेशल 26 आफ़वर आया था मेरको जनवरी में डिसीजन लेना चाहिए था 26 पर फ्री मिल रहा था 5% का discount मिल रहा था 5 लाग तक का discount मिल रहा था साधी 6,000 उपर फर्स के पर प्रफर्टी मिल रही थी 10,300 उपर का rate मिल रहा था 1DXP में वो लोग regret करेंगे अगले महिनी मार्च में यहां पर वो opportunity miss out कर जाते हैं और पैसा lose करते हैं और एक्चल जो return on investment होती है वो enjoy नहीं कर पाते क्यों क्योंकि वह सही time पे और सही price पे सही समय पर सही भाव पे property mentor नहीं कर पाते और बाद में पच्ताते हैं और बाद में expect कर सकते हैं मुझसे या builder से कि मुझको पहले वाला offer दे दीजिए please करवा दीजिए कहीं से करवा दीजिए वह inventory दिलवा दीजिए जो मिल रही थी मिलको धूप वाली inventory चाहिए थी जहां पर अच्छे धूप आती है मिलको inventory चाहिए थी जहां पर central green facing ओ लगून facing ओ लेक facing ओ और वह inventory निकल जाते है तो उ cyber city से तो बाप बेटे को बोलता है कि बेटा देखो जब मैं आता था ना यहां पे 20 साल पहले या कुछ नहीं हुआ करता था यहां दूर दूर तक खेत हुआ करते थे यहां पे plots काट रहा था DLF ओके और यह बिल्डिंग्स वगरा कुछ नहीं हूँती थी वहां पे आपको तो मेरे को आज स्ट्रगल ना करना होता मेरी जो प्रोपर्टियों करोडर पे की हो चुकी होती है ओके यहां पे अभी बहुत साहे लोग अभी रोज कहारी सुनते कि कल भी मैं बैठा हुआ था तो बतारे थे कि न्यू पालम वियार में एक टाइम पे रेट होता था और ती सब्सक्राइब करें तो उनको बताए जाता था कि देखो भाई साब वह जो पेड है उसके पीछे आपका प्लॉट है और वह आज की डेट में लगबग 32 करोड की प्रोपरिटी हो चुकी है तो वह उन्होंने डिसीजन को डिले नहीं करा उन्होंने क्लिक डिसीजन लिया य यहां पर मैं आपको पहले टाइब करते हैं तो यहां पर मैं आपको पहले टाइप के जो बायर्स थे उनका एक्जंपल दिया यह भी जो लोग डिसीजन को डिले करते हैं और बाद में पच्टाते हैं दूसरे टाइप के बायर्स कोंत से होते हैं जो विक decision लेते हैं quick क्या करना है तो करना है no matter what कैसी में मेरे को funds arrange करने है बट मैं करूँगा I am going to make sure मैं best offer best deal best time पर best price पर best builder के साथ best location पर लूँगा अपने मौके की inventory लूँगा उसको को छोड़ूँगा नहीं उस decision को delay नहीं करूँगा quick decision लूँगा अपना पैसा भी बचाओंगा और पैसा भी बढ़ाओंगा वह discounts भी enjoy करते हैं first rate भी enjoy करते हैं वह property खरीदते टाइम वेट नहीं करते हैं वह property खरीद लेते हैं उसके बाद वेट करते हैं जिसके वज़े से वह capital appreciation भी करते हैं वह 5 लाक रुपे गज की चीज़ 5 लाक रुपे गज में भी बेशते हैं और देखते हैं 5 लाक रुपे गज खरीदा था वह 7 लाक रुपे गज तक भी जाएगा प्लस उनको किराया भी आता है rental returns भी आता है क्योंकि उन्होंने सई टाइम पर decision ले लिया return on investment भी अच्छा आता है क्योंकि सई टाइम पर decision ले लिया जो मैंने आपको बताया एक example जिन सर्दार जी थे पंजाब के उन्होंने सई टाइम पर decision लिया quick decision जिया 1400 रुपे गज प्रॉपर्टी खरी दिया आज की रेड में 32-34 करोड की प्रॉपर्टी है वहीं पर मेरे एक फ्रेंड है उन्होंने उनको सेक्टर 31 के आसपास एक plot मिल रहा था उस टाइम सवाड़ 8 करोड रुपे का वह आज की रेड में उस टाइम पे उन्होंने 1 करोड की प्रॉपर्टी थी ओ आज की डेड में 16 करोड की प्रॉपर्टी हो चुकी हूँ इसके अलवा यहाँ पे अंसल के अंदर हो गया प्रिंस्टन, प्रिंस्टन का एक्जांपल देता हूँ अमारे साथ एक गौरव उनका भी नाम सेनी था गौरव तो उनसे में बात ह तो वो बता रहे थे कि प्रिंस्टेन का जो फ्लैट गोल्फ कोस रोड पर जब में वहाँ जॉब करता था तो बीस लाक रुपे का मिलता था वो आज की डेट में छे गुना हो चुका है लगब सवा डेट करोड का हो चुका है उस टाइम अगर वो डिसीजन ले तो छे गुना मल्टिप्लाई कर देते अपनी प्लॉपर्टी पिछले 14-15 साल के अंदर बट उन्होंने नहीं करा इसलिए एक और था जिन्होंने सही डिसीजन लिया द्वारका के अंदर एक और फ्रेंड है उन्होंने 10 लाक रुपे का फ्लैट करीदा था और आज की डेट में वो लगब डिसीजन लीजिए सो डाट आपको कल इन लोगों कितरे पस्ताना ना पड़े आपके बच्चों को जो आपके नेक्स जन्रेशन है उनको पस्ताना ना पड़े वह आपको दुआएं दे क्या मेरे मदर फादर ने दादा ने दादी ने आप एरे पेरेंट्स ने मेरे तो लोगों की हैबिट होती है ब्लेम करना वो अपने उपर रिस्पोंसिबिलिटी नहीं लेंगे बड़ सकता है अपने पेरेंट्स को ब्लेम करें तो मेक्शर आप इस डिसीजन को डिले ना करें अगर आप किसी भी प्रॉपर्टी को फाइनलाइज करना चाह रहें तो सकते हैं गुडगावा रियल स्टेट मार्केट के अंदर अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक कर दीजे इनकेस अगर आपको कोई क्यों सवाल है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो इंदियो नंबर पर कॉल कर सकते हो वीडियो अच्छा लगया तो इसको शेर कर दीजे अपने दोस्ते के साथ जो लोग decision डिले कर रहे हैं और जो लोग पस्ता रहे होंगे तो दोडो टाइफ के लोगों के साथ आप इस वीडियो को शेर कर सकते हैं WhatsApp पर, Facebook पर, LinkedIn पर, Instagram पर जहां पर आपका दिल करेमाज शेर कर देजिए So thank you so much for watching till here मिलता हम अभी आपको next video